Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, दो दिन से मैं वीडियो नहीं अपलोड कर पाई थी एंड जैसा कि आपका 18 अगस्त को Uttrakhand LT grade का एग्ज़ाम है और मैं आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग वीडियो बनाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ, जिसमें से जो पार्ट वन है शारीरिक शिक्षा का इतिहास में सारे टॉपिक्स क्लियर हो गए हैं। आज का टॉपिक है आपका ओलंपिक अभियान। ओलंपिक से रिलेटेड जितने सारे क्वेश्चंस हैं सभी इस वीडियो में आपको पूरा हो जाएगा। अस्सी इक्यासी क्वेश्चंस हैं, मैराथन क्लास हो जाएगा, थोड़ा वीडियो लंबा होगा, धैर्यपूर्वक आप देखिएगा, सभी कंटेंट इसी में से मिल जाएंगे, इससे बाहर क्वेश्चंस नहीं आएगा। तो ओलंपिक से रिलेटेड सारे टॉपिक को जानने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए। प्राचीन ओलंपिक, आधुनिक ओलंपिक, ओलंपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं और जो 2024 में Paris Olympic हो रहा है उस पर एक अलग से वीडियो जैसे ही खत्म होगा ओलंपिक मैं बना दूंगी। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, वर्ष 2016 के ग्रीष्मकालीन Rio Olympic का शुभंकर क्या था? जैसा कि आप जानते हैं वर्ष 2016 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुआ था, जिसका शुभंकर जो है मस्कट था विनीसियस। क्या था? विनीसियस। उसका मस्कट जो है विनीसियस था। जबकि दोस्तों आपका 2020 Tokyo Olympic का मस्कट मिराई तोआ था, याद रखिएगा। और जब आपको पूछा जाएगा शुभंकर की शुरुआत कब हुआ था, तो 1968 मैक्सिको सिटी ओलंपिक पालोमा कबूतर था। एंड 1972 म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में वाल्दी एक शिकारी कुत्ता था। जैसे कि आप शुभंकर वाले वीडियो में जाइए, मैं एक शुभंकर का अलग से वीडियो बनाई हूँ जिसमें सारे शुभंकर आपको मिल जाएंगे ओलंपिक के। तो फर्स्ट शुभंकर है पालोमा कबूतर 1968 मैक्सिको सिटी, लेकिन औपचारिक या आधिकारिक रूप से जो शुभंकर की शुरुआत हुआ वो 1972 म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी से हुआ, जिसका शुभंकर था वाल्दी एक शिकारी कुत्ता। एंड 2004 का फेवास एथना, 2008 का द फीवा था जिसमें पांच आकृतियां थी, बीबी, जिंजिंग, हुंग हुंग, इंग इंग एंड निंग निंग। 2012 लंदन ओलंपिक का था वेनलॉक एंड वेनलॉक था, ठीक है। और 2016 का मिराई तोआ, सॉरी सॉरी दोस्तों, 2016 Rio Olympic का विनीसियस एंड 2020 Tokyo Olympic का है मिराई तोआ, इंडिगो ब्लू। मिराई तोआ जो है जापान में जापानी कहावत है से प्रेरित एक व्यक्तित्व है जिसका मतलब होता है अतीत से सीखो और वर्तमान में अतीत से सीखो और नए विचारों को विकसित करो। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, टोक्यो 2020 Tokyo Olympic का शुभंकर क्या था? What is the mascot of 2020 Tokyo Olympics? तो दोस्तों 2020 Tokyo Olympic का शुभंकर था मिराई तोआ, याद रखिएगा मिराई तोआ। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2016 Rio Olympic का मोटो क्या था? यहाँ मोटा हो गया है दोस्तों, मोटो, ठीक है, मोटो क्या था? तो दोस्तों 2016 Rio Olympic का मोटो था यूनाइटेड बाय इमोशन। क्या था? अपने मनोवेग से जियो, सॉरी दोस्तों, अपने मनोवेग से जियो, लिव योर पैशन, ठीक है, लिव योर पैशन। यहाँ पे 2016 का जो Rio Olympic का मोटो था live your passion, live by your passion, अपने मनोवेग से जियो। जबकि 2020 का जो मोटो था, 2020 का मोटो था यूनाइटेड बाय इमोशन, ठीक है, याद रखिएगा 2020 Tokyo Olympic का मोटो यूनाइटेड बाय इमोशन, 2016 का अपने मनोवेग से जिए यानी live your passion. Question number चार है, किसी खेल को Olympic में सम्मिलित होने के लिए कम से कम कितने देश में खेला जाना चाहिए? How many countries should a sports be played in at least for it to be include in the Olympics? दोस्तों किसी भी Olympic में सम्मिलित होने के लिए कम से कम किसी देश कम सम्मिलित होने के लिए कम से कम कितने देश में वह खेल खेला जाना चाहिए कि वह खेल को हम Olympic में सम्मिलित कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना ग्रीष्म Olympic पूछा है ना शीतकालीन Olympic, तो इस बेस पे यहाँ पे 25 आपका राइट आंसर हो जाएगा, 25 देश में, यानी कि Olympic खेल दो प्रकार के होते हैं, शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन। ग्रीष्मकालीन Olympic में सम्मिलित होने के लिए किसी खेल को विश्व के चार महाद्वीपों के कम से कम 75 देशों में खेला जाना चाहिए और शीतकालीन Olympic खेल प्रतियोगिता में किसी भी खेल को सम्मिलित होने के लिए विश्व के तीन महाद्वीपों में कम से कम 25 देशों में खेला जाना चाहिए। दोनों पॉइंट को आप याद रखिएगा। पूरे वीडियो को देखिएगा दोस्तों ध्यान से, एक एक क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, प्रथम शीतकालीन Olympic खेल किस वर्ष प्रारंभ किए गए थे? तो दोस्तों यह 1924 फ्रांस के चेमोनिक्स नामक शहर में आयोजित हुआ था।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस Olympic का सर्वप्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टेलीविजन पर प्रसारण हुआ था? तो दोस्तों वह Olympic था 1956 शीतकालीन Olympic, याद रखिएगा, ठीक है। और जबकि 1956 का ग्रीष्मकालीन Olympic कहाँ पे हुआ था? मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया में। और 1956 का शीत Olympic जो है इटली में संपन्न हुआ था। क्वेश्चन नंबर सात है, Olympic ध्वज में शामिल है। तो दोस्तों आप जानते हैं Olympic ध्वज बिना किसी किनारे के सफेद पृष्ठभूमि और बीच में Olympic प्रतीक चिन्ह प्रदर्शित है, जिसमें पांच छल्ले लगे हुए हैं, नीला, पीला, काला, हरा, लाल, जिसमें से नीला जो है यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक एंड लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक है। जो पांचों छल्ले पांच महाद्वीपों का प्रतीक है, जो दुनिया की एकता को प्रदर्शित करते हैं। और Olympic प्रतीक चिन्ह जो तिरंगा झंडा है Olympic का, इसको बनाया था पियरे डी कुबर्टिन ने 1913 में, ये भी याद रखिएगा। और सबसे पहले फहराया गया था 1920 एंटवर्प Olympic में। एंड क्वेश्चन नंबर आठ है, आधुनिक Olympic खेल में सर्वप्रथम Olympic ध्वज का प्रयोग कब किया गया? तो आधुनिक Olympic खेल में सर्वप्रथम Olympic ध्वज का प्रयोग 1920 एंटवर्प Olympic में किया गया। और दोस्तों सबसे पहले जो है Olympic शपथ भी लिया गया 1920 एंटवर्प Olympic में, और सबसे पहले कबूतर भी छोड़ा गया 1920 एंटवर्प Olympic में। इसलिए तीनों चीज़ों को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, Olympic ध्वज में पांच छल्लों का संबंध है। The five rings in the Olympic flag are related to, तो ये पांच छल्ले पांचों महाद्वीप के प्रतीक हैं, तो इन पांचों महाद्वीप से पांच छल्लों का संबंध है, जिसमें से नीला, पीला, काला, हरा, लाल ये पांच हैं, जिसमें से नीला यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक, लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक है, जो दुनिया की एकता को प्रदर्शित करता है। जस्ट वही क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन नंबर टेन है, Olympic के झंडे पर पांच अलग-अलग रंग के आपस में मिले हुए छल्ले क्या दर्शाते हैं? तो पांचों छल्ले पांच महाद्वीप को दर्शाते हैं, यानी कि दुनिया की एकता को यह प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, दुनिया की एकता को प्रदर्शित करते हैं, यानी कि यूनिटी ऑफ द वर्ल्ड.
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि Olympic झंडे में बना पीला गोला किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है? The yellow circle in the Olympic flag represents which continent. जैसा कि आप जानते हैं, अभी मैं जस्ट बताई कि जो पांच छल्ले नीला, पीला, काला, हरा, लाल होते हैं, उसमें से नीला यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, लाल ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक और लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक है। यहाँ पे पीला गोला जो है वह एशिया महाद्वीप का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह है कि Olympic का प्रतीक चिन्ह किसने डिजाइन किया था? Who designed the Olympic logo. दोस्तों अभी जस्ट मैं बताई थी कि Olympic का प्रतीक तिरंगा झंडा जो है, Olympic झंडा, उसको पियरे डी कुबर्टिन ने बनाया था। किसने बनाया था? पियरे डी कुबर्टिन ने बनाया था 1913 में। और फहराया कब गया था? तो 1920 एंटवर्प Olympic में। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि Olympic मशाल सर्वप्रथम जलाया गया था। तो when was the Olympic flame first lit? तो दोस्तों Olympic मशाल को सबसे पहले जलाया गया था 1928 एम्स्टर्डम Olympic में, लेकिन आधिकारिक रूप से जलाया गया था 1936 बर्लिन Olympic में। आधिकारिक रूप से कब जलाया गया था? 1936 बर्लिन Olympic में आधिकारिक रूप से जलाया गया था। तो ये चीज विशेष रूप से याद रखिएगा, ठीक है। सर्वप्रथम पूछेगा तो 1928 और विशेष रूप से जलाया गया था आधिकारिक रूप से तो हो जाएगा आपका 1936 बर्लिन Olympic में। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि Olympic खेलों में पहली बार शपथ कब आरंभ हुआ? तो दोस्तों पहली बार शपथ जो है वह आरंभ हुआ 1920 एंटवर्प में। 1920 एंटवर्प में तीन चीजें आरंभ हुआ है। एक प्रतीक चिन्ह तिरंगा झंडा सबसे पहले फहराया गया, Olympic झंडा। दूसरा पहली बार शपथ आरंभ हुआ और तीसरा कबूतर छोड़ा गया। और जबकि शपथ जो है आरंभ 1920 में हुआ, लेकिन डोपिंग के विरुद्ध शपथ हुआ उन्नीस सौ दो हजार सिडनी Olympic में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आधुनिक Olympic खेल के जनक बैरन पियरे डी कुबर्टिन कहाँ के निवासी हैं? तो आप जानते हैं सन 23 जून अठारह सौ चौरानवे को बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी की स्थापना किया था पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर। आईओसी की जो हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड है। उसके बाद 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे में प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल को इन्होंने शुरुआत किया, इसलिए आधुनिक ओलंपिक खेल के जनक कहे जाते हैं। और ये फ्रांस के निवासी थे। ठीक है, कहाँ के थे? फ्रांस के निवासी थे। क्वेश्चन नंबर 16 है, माइलो जिसने प्राचीन ओलंपिक खेलों में रिकॉर्ड 6 बार भाग लिया था वह खिलाड़ी था। तो दोस्तों वह कुश्ती का खिलाड़ी था। किसका था? कुश्ती यानी रेसलिंग खिलाड़ी था, जिसने 6 बार रिकॉर्ड तोड़ा था। क्वेश्चन नंबर 17 है कि सभी भारतीय खेल दल किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में किस बैनर के अंतर्गत भाग लेते हैं? तो दोस्तों all Indian sports team participate in any international sports competition under which banner. तो दोस्तों कोई भी भारतीय खेल दल अगर अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में भाग ले रहा है तो वह हमारे देश का राष्ट्रीय ओलंपिक समिति जो हो गया, जैसे कि आईओए इंडियन ओलंपिक समिति, इंडियन ओलंपिक कमेटी एसोसिएशन, भारतीय ओलंपिक संघ के अंतर्गत वह भाग लेगा। तो भारतीय ओलंपिक संघ ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और आईओए भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना 1927 में बैरन पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा किया गया। प्रथम अध्यक्ष भी बैरन पियरे डी, सॉरी दोस्तों, जो आईओए है भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, इसकी स्थापना 1927 में हुआ और सर दोराबजी टाटा के द्वारा हुआ। मैं बैरन पियरे डी कुबर्टिन गलती से बोल दी थी, तो कुछ चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों। तो सर दोराबजी टाटा ने आईओए की स्थापना 1927 में किया और आईओए के प्रथम अध्यक्ष भी सर दोराबजी टाटा हुए और वर्तमान अध्यक्ष जो हैं वो पीटी उषा है, जो आईओए की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है। ये क्वेश्चन बीपीएससी टीआई 3 में पूछा हुआ था। क्वेश्चन नंबर 18 है, ओलंपिक का मोटो 1924 में आधिकारिक हो गया, जो कुबर्टिन के मित्र किसने बनाया था? तो दोस्तों ओलंपिक का जो मोटो है सीटियस अल्टियस फोर्टियस, उसको ओलंपिक जो बैरन पियरे डी कुबर्टिन के मित्र थे हेनरी डिनान ने बनाया था। किसने बनाया था? हेनरी डिनान ने बनाया था।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि Olympic का मोटो तीन लैटिन शब्दों में निहित है, जिसमें अल्टियस का अर्थ होता है। तो दोस्तों तीन लैटिन शब्द है सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस, यानी फास्टर, हायर, स्ट्रांगर, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली। तो यहाँ पे सीटियस, अल्टियस, अल्टियस का अर्थ हो जाएगा अधिक ऊंचा। क्या राइट आंसर हो जाएगा? अधिक ऊंचा। ठीक है। एंड दोस्तों अब वर्तमान में चार हो गया है, जो चौथा शब्द जुड़ गया है कम्युनिटर। तो अब पढ़ा जाएगा सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस, कम्युनिटर, यानी कि फास्टर, हायर, स्ट्रांगर, टुगेदर, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली एक साथ। क्वेश्चन नंबर बीस है कि सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस, कम्युनिटर से तात्पर्य है। तो अभी जस्ट बताई हूँ, फास्टर, हायर, स्ट्रांगर, टुगेदर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली एक साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि Olympic में हॉकी कब शामिल की गई? तो दोस्तों Olympic में हॉकी जो है उन्नीस सौ आठ में शामिल किया गया। याद रखिएगा, फुटबॉल और हॉकी दोनों उन्नीस सौ आठ में शामिल किए गए हैं। तो Olympic में हॉकी जो है उन्नीस सौ आठ में शामिल किया गया है, ये याद रखिएगा। और भारत ने हॉकी में सर्वप्रथम कब भाग लिया Olympic में? तो भारत ने हॉकी में सर्वप्रथम भाग लिया उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम Olympic में। ठीक है, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में भाग लिया भारत ने। और फुटबॉल जो है, फुटबॉल को भी Olympic में उन्नीस सौ आठ में शामिल किया गया, एशियाई खेलों में उन्नीस सौ इक्यावन में। तो इसका वीडियो मैं अलग से बनाई हुई हूँ, उसे देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न में से किस खिलाड़ी ने Olympic खेल के फाइनल में चौथा स्थान प्राप्त किया? तो दोस्तों पीटी उषा, मिल्खा सिंह, ये दोनों खिलाड़ी हैं जिन्होंने चौथा स्थान प्राप्त किया।
ठीक है, तो यहाँ पे मिल्खा सिंह ने 1960 रोम Olympic में 400 मीटर रेस में तथा पीटी उषा ने उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स Olympic में 400 मीटर बाधा दौड़ में चौथा स्थान प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर 23 है, उस भारतीय खिलाड़ी का नाम बताइए जिसने Olympic खेलों में विभिन्न ट्रैक और क्षेत्रीय खेलों में फाइनल के लिए क्वालिफाई किया था। तो मिल्खा सिंह, श्रीराम सिंह, पीटी उषा, ये तीनों लोग क्वालिफाई किए थे, इसलिए उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, खेल जो प्राचीन समय में लॉर्ड अपोलो के समक्ष खेले जाते थे उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों लॉर्ड अपोलो के समय जो खेल खेला जाता था, जैसे कि जो पूर्व एथेंस काल था यूनान में, उसमें राष्ट्रीय खेल समारोह का आयोजन किया जाता था, जिन्हें अखिल यवन या पान हेलेनिक खेल समारोह कहा जाता था, जिसमें चार गेम आयोजित होते थे, Olympic, Pythian, Isthmian, Nemean. Olympic खेल जो होता था वह जीएस देवता के, जिसे आकाश देवता भी कहा जाता है, के श्रद्धांजलि के लिए खेला जाता था, जबकि पीथियन जो होता था वह अपोलो देवता यानी सूर्य देवता के श्रद्धांजलि के लिए खेला जाता था। जो इस्थमियन होता था वो समुद्र देवता पोसिडियन के श्रद्धांजलि के लिए होता था। जो नीमियन खेल होता था वो भी जीएस देवता के सम्मान के लिए। तो यहाँ भी क्या पूछा है, अपोलो देवता, अपोलो देवता यानी कि सूर्य देवता के सम्मान के लिए होता था पीथियन खेल। कौन सा खेल होता था? Option number C, Pythian game. इसमें से आपका Olympic खेल जो है ओलंपस पर्वत के मैदान पर, पीथियन खेल डेल्फी पर्वत के मैदान पर, इस्थमियन खेल कोरिंथ नामक स्थान पर और निमियन खेल आर्गेलिज नामक स्थान पर होता था। क्वेश्चन नंबर 25 है कि निम्न में से कौन Olympic खेल के पदक विजेताओं में सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों लिएंडर पेस जो है वो Olympic में कांस्य पदक जीते थे। कब? उन्नीस सौ छियानवे के Olympic में लिएंडर पेस। और कर्णम मलेसी मल्लेश्वरी जो है 2000 सिडनी Olympic में कांस्य पदक भारोत्तोलन में जीती थी और लिएंडर पेस उन्नीस सौ छियानवे में जीते थे टेनिस में कांस्य पदक। ठीक है, टेनिस में कांस्य पदक जीते थे। और जो अभिनव बिंद्रा है वो 2008 बीजिंग Olympic में स्वर्ण पदक जीते थे अभिनव बिंद्रा।
निशानेबाजी 10 मीटर एयर राइफल में अभिनव बिंद्रा 2008 में बीजिंग Olympic में स्वर्ण पदक जीते थे। यहाँ पे यहाँ पे कर्णम मल्लेश्वरी 2000 सिडनी Olympic में कांस्य पदक जीती, प्रथम महिला खिलाड़ी बनी जिन्होंने किसी खेल में पदक जीता Olympic में। और अभिनव बिंद्रा 2008 में स्वर्ण पदक जीते, जो एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने। और यहाँ पे जो मिल्खा सिंह हैं वो Olympic में कोई पदक नहीं जीते थे। 1960 रोम Olympic में इन्होंने खाली क्वालिफाई किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने Olympic खेलों की हॉकी स्पर्धा में पहली बार किस वर्ष से भाग लेना शुरू किया और इसमें स्वर्ण पदक जीता? तो दोस्तों भारत ने हॉकी में 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड Olympic में भाग लिया और स्वर्ण पदक जीता और स्वर्ण पदक जीता, जिसमें से 1928 से लेकर 1980 तक स्वर्ण पदक जीता। बीच में 1960 में रजत पदक हासिल किया था, उसके अलावा सभी में स्वर्ण पदक जीता और लास्ट स्वर्ण पदक 1980 में जीता। उसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर और 2020 में कांस्य पदक जीता। इस प्रकार हॉकी में भारत ने Olympic में कुल 12 पदक जीते हैं। कितने? 12, जिसमें से 8 स्वर्ण प्लस 1 रजत प्लस 3 कांस्य पदक जीते हैं, कुल 12 पदक। याद रखिएगा ये चीज। और पूरे Olympic में अभी तक में 2024 को छोड़कर 2020 Tokyo Olympic तक अठारह सौ छियानवे से अब तक में कुल 10 स्वर्ण पदक जीते हैं, यानी कि 8 हॉकी में स्वर्ण पदक प्लस एक 2008 बीजिंग Olympic में अभिनव बिंद्रा 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक प्लस 2020 में नीरज चोपड़ा जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक, तो कुल 10 स्वर्ण पदक जीते हैं, याद रखिएगा। और 2024 होगा तो बदल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय कप्तान को Olympic के दौरान पहली बार जीत के स्टैंड पर चढ़ने का अवसर मिला? दोस्तों जब हॉकी में प्रथम बार 2028 एम्स्टर्डम हॉलैंड Olympic में भारत ने भाग लिया तो उस समय जयपाल सिंह के कप्तान थे और 1928 में सबसे पहले स्टैंड पर, जीत के स्टैंड पर चढ़ने का उनको अवसर मिला। तो यहाँ पे जयपाल सिंह आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 है कि वर्ष 2012 की ग्रीष्मकालीन Olympic खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो दोस्तों वर्ष 2012 ग्रीष्मकालीन Olympic में भारत ने कुल 6 पदक जीते। कितने जीते? कुल 6 पदक जीते, जबकि 2020 Tokyo Olympic में कुल 7 पदक जीते और 2012 में 6 पदक जीते थे।
कुश्ती में दो पदक, जिसमें से एक रजत एक कांस्य। एक रजत कुश्ती में जीता गया था सुशील कुमार छाछठ के जी भार वर्ग में रजत पदक एंड योगेश्वर दत्त साठ के जी भार वर्ग में कांस्य पदक। 2012 लंदन ओलंपिक की बात हो रहा है। एंड निशानेबाजी में दो पदक जीते थे, जिसमें से विजय कुमार निशानेबाजी में रजत पदक एंड गगन नारंग निशानेबाजी में कांस्य पदक। चार हो गया। एंड दो मेडल बैडमिंटन में साइना नेहवाल कांस्य पदक और मुक्केबाजी में मैरी कॉम कांस्य पदक। याद रखिएगा, ये सब पूछा जाता है। और 2016 Rio Olympic में ओनली दो पदक जीता हुआ था भारत, जिसमें से बैडमिंटन में पीवी सिंधु रजत पदक एंड कुश्ती में साक्षी मलिक कांस्य पदक। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि भारत ने ओलंपिक खेलों में अब तक कितने स्वर्ण पदक प्राप्त किया है? तो दोस्तों अभी जस्ट बताई थी, आठ हॉकी में, एक 2008 बीजिंग ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा, एक 2020 Tokyo Olympic में आपके नीरज चोपड़ा, जो सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीते हैं। यहाँ पे दस स्वर्ण पदक आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, भारतीय हॉकी टीम ने निम्नलिखित ओलंपिक पदक जीते हैं। अभी जस्ट बताई हूँ कि भारतीय हॉकी टीम ने उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम में भाग लिया था। अभी तक में ये कुल बारह पदक जीते हैं, जिसमें से आठ स्वर्ण, एक रजत और तीन कांस्य पदक। तो आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य पदक। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला का नाम बताइए। तो दोस्तों ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला का नाम है लैरिसा लैटिनिना, जिन्होंने अठारह पदक जीते हैं। जो रूसी जिम्नास्ट थे उन्नीस सौ चौंसठ टोक्यो जापान ओलंपिक में जीती थी, जिसमें से यह पूरा अठारह पदक जीती है, नौ स्वर्ण, पाँच रजत और चार कांस्य पदक। आज भी यह रिकॉर्ड कायम है, कोई नहीं तोड़ पाया है। व्यक्तिगत रूप से चौदह पदक और संयुक्त रूप से चार पदक।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि पहले भारतीय महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन है? Who is the first Indian female Olympic medal winner? तो आप जानते हैं उसका नाम जो है कर्णम मल्लेश्वरी। कौन है दोस्तों? कर्णम मल्लेश्वरी, जो 2000 सिडनी ओलंपिक में, ऑस्ट्रेलिया ओलंपिक में कर्णम मल्लेश्वरी जो है ओलंपिक में भारत की तरफ से पदक जीतने वाली प्रथम महिला बनी भारोत्तोलन में, कांस्य पदक जीती थी। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, सिडनी 2000 ओलंपिक खेलों के लिए किसने कहा कि आज तक का सबसे अच्छा खेल है? तो इस बात को कहे थे Juan Antonio Samaranch. Question number चौंतीस है कि 1936 बर्लिन ओलंपिक खेलों में जेसी ओवेंस ने कितने स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे? तो दोस्तों जेसी ओवेंस ने कुल चार स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। किसमें किसमें? इन्होंने 100-200 मीटर दौड़, लॉन्ग जंप एंड चार गुणे सौ मीटर रिले रेस में जीते थे। कौन? जेसी ओवेंस। जेसी ओवेंस ने कब जीता था? 1936 बर्लिन ओलंपिक में चार स्वर्ण पदक। इससे पहले उसके बाद जो है इन्हीं का मुकाबला किए कार्ल लुइस उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स में। कार्ल लुइस ने भी 100-200 मीटर दौड़, लंबी कूद और चार गुणे सौ मीटर रिले में स्वर्ण पदक जीता। याद रखिएगा इन दोनों को, कार्ल लुइस उन्नीस सौ चौरासी Los Angeles and Jesse Owens उन्नीस सौ छत्तीस बर्लिन में। दोनों ने दो सौ दो सौ मीटर दौड़, लंबी कूद और चार गुणे सौ मीटर रिले में स्वर्ण पदक जीता। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, बीजिंग ओलंपिक में पुरुष वर्ग की टेनिस की एकल स्पर्धा का स्वर्ण पदक किसने जीता था? बीजिंग ओलंपिक 2008 की बात हो रही है, तो इसमें जीता था, इसमें कौन जीता था दोस्तों? तो इसमें स्वर्ण पदक जीता था आपका क्वेश्चन नंबर पैंतीस है राफेल नडाल। कौन जीता था? Rafael Nadal. And next question है, किस खिलाड़ी ने एक ओलंपिक खेल में सर्वाधिक व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड स्थापित किया?
तो वह खिलाड़ी है माइकल फेल्प्स। एक ही Olympic में आठ स्वर्ण पदक जीतने का व्यक्तिगत स्पर्धा में यह कमाल किया था। जैसा कि आप जानते हैं कि जो तैराकी में माइकल फेल्प्स ने आठ स्वर्ण पदक जीते थे, वो भी 2004 2008 बीजिंग Olympic में माइकल फेल्प्स ने आठ स्वर्ण पदक जीते थे, आठ पदक जीते थे, आठों स्वर्ण पदक। जैसा कि इससे पहले तैराकी में हो चुके हैं जॉनी वेसमुलर, जो 19 वर्षीय लड़का था, 1924 पेरिस फ्रांस में 100 मीटर व 400 मीटर फ्री स्टाइल में स्वर्ण पदक जीता था। बाद में जॉनी वेसमुलर को हॉलीवुड में टॉर्जन के नाम से मशहूर हुए। उसके बाद मार्क स्पिट्ज जो है यूएसए के तैराक थे, जो उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में सात स्वर्ण पदक का रिकॉर्ड बनाया था। उस रिकॉर्ड को भी अमेरिका का माइकल फेल्प्स ने 2008 बीजिंग Olympic में आठ स्वर्ण पदक ला करके तोड़ दिया। कहते हैं कि कोई भी रिकॉर्ड तोड़ने के लिए बनता है तो जो है मार्क स्पिट्ज के सात स्वर्ण पदक का रिकॉर्ड 2008 बीजिंग Olympic में माइकल फेल्प्स ने तोड़ा। माइकल फेल्प्स को मेडल विनिंग मशीन के नाम से भी जाना जाता है, उपाधि दिया गया है, क्योंकि दोस्तों इन्होंने 28 मेडल जीते हैं, जिसमें से माइकल फेल्प्स ने कुल 28 मेडल जीते हैं, जिसमें से 23 जो है गोल्ड प्लस तीन सिल्वर एंड दो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, कुल 28, जिसमें से 2004 एथेंस Olympic में आठ पदक, जिसमें से छः स्वर्ण दो कांस्य पदक। उसके बाद 2008 बीजिंग Olympic में आठ पदक जीते और आठों स्वर्ण पदक जीते। उसके बाद 2012 लंदन Olympic में छः पदक जीते, जिसमें चार स्वर्ण दो रजत। और 2016 Rio Olympic में माइकल फेल्प्स ने छः पदक जीते, जिसमें पाँच स्वर्ण एक रजत। याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सैंतीस है कि भारत में Olympic आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों भारत में Olympic आंदोलन का प्रारंभ किया गया था श्री दोराबजी टाटा के द्वारा। किसके द्वारा? श्री दोराबजी टाटा के द्वारा।
श्री दोराबजी टाटा ने 1927 में भारतीय ओलंपिक संघ आईओए इंडियन Olympic एसोसिएशन की स्थापना किए थे और इसके प्रथम अध्यक्ष भी यही बने हुए थे और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के प्रथम सदस्य भी ये निर्वाचित हुए थे। याद रखिएगा, आईओसी के प्रथम सदस्य भी भारत की तरफ से निर्वाचित हुए थे। दोनों क्वेश्चन पूछेगा तो याद रखिएगा कि आईओसी से भारत की तरफ से प्रथम सदस्य कौन निर्वाचित हुए थे? सर दोराबजी टाटा। और आईओसी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सर दोराबजी टाटा। आईओसी के नहीं, आईओए भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम अध्यक्ष सर दोराबजी टाटा और वर्तमान अध्यक्ष पीटी उषा हैं। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के प्रथम सदस्य भी निर्वाचित हो चुके थे दोराबजी टाटा, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई? हुआ है the Indian Olympic Association establish. तो आईओए की स्थापना 1927 में सर दोराबजी टाटा ने किया था। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि 1927 में ओलंपिक संघ का पहला भारतीय अध्यक्ष कौन बना? तो दोस्तों ओलंपिक संघ का 1927 में पहला भारतीय अध्यक्ष बना, कौन बना दोस्तों? अभी जस्ट बताई हूँ, सर दोराबजी टाटा। कौन बना? Sir Dorabji Tata. Question number चालीस है कि भारतीय ओलंपिक संघ का गठन किस वर्ष हुआ और इसका प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो जस्ट अभी जस्ट बताई थी, भारतीय ओलंपिक संघ का गठन 1927 में सर दोराबजी टाटा के प्रयास से और एजी नोहरान के प्रयास से हुआ, जिसके प्रथम अध्यक्ष भी हुए डॉक्टर सर दोराबजी टाटा। ठीक है, और वर्तमान अध्यक्ष हैं पीटी उषा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले भारतीय दलों का नियंत्रण करने वाला निकाय कौन है? तो दोस्तों अभी आप सुने हैं पहला दूसरा क्वेश्चन में ही कि ओलंपिक खेलों में भारत भाग लेने वाली भारतीय दल का नियंत्रण कौन करेगी? तो आईओए, प्रत्येक देश का अपना ओलंपिक संघ, जैसे भारत में भारतीय ओलंपिक संघ है उसी तरह हर देश में अपना ओलंपिक संघ होगा, वही अपने देश में उसका नियंत्रण करेगी। तो आईओए यानी Indian Olympic Association. Question number बयालीस है कि प्राचीन ओलंपिक खेल के बारे में कौन सा कथन असत्य है? Which statement about the Asian Olympic Games is false. तो दोस्तों यहाँ पे आपको फॉल्स ढूंढना है, कौन फॉल्स है। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं पंजीकरण के पश्चात प्रतिभागियों प्रतियोगी अपना नाम वापस नहीं ले सकता था प्राचीन ओलंपिक खेल में। प्राचीन ओलंपिक खेल जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व तक संपन्न हुआ। कुल दो सौ प्राचीन ओलंपिक खेल जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक संपन्न हुए बारह सौ वर्षों तक। और तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इसको ध्वस्त करा दिया, रोक लगवा दिया। एंड तो यहाँ पे क्या पंजीकरण कोई भी रजिस्ट्रेशन करा लिया कोई भी प्रतियोगी उसके बाद अपना नाम वापस नहीं ले सकता था। दास खेलों में भाग नहीं ले सकते थे, जो दास होते थे ओलंपिक खेलों में भाग नहीं ले सकते थे। ये भी सही है, ठीक है, ये भी सही है, बी भी सही है। सी है केवल यूनानी इन खेलों में भाग ले सकते थे। प्राचीन ओलंपिक खेल ऐसा था जिसमें यूनान के अलावा कहीं के भाग नहीं लेते थे, केवल यूनानी भाग लेते थे, तो सी भी आपका राइट है। डी है कि औरतें ओलंपिक में भाग ले सकती थी। दोस्तों प्राचीन ओलंपिक खेल में औरतें जो है ओलंपिक में भाग नहीं ले सकती थी, तो ये आपका गलत है, ठीक है, डी वाला ऑप्शन। जैसे कि आप जानते हैं कि प्राचीन ओलंपिक खेल जो होता था वो सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में यूनान के राजा पेल्पोस की प्रेरणा से यूनानी देवता जीयस के सम्मान में होता था, याद रखिएगा। आयोजन स्थल कहाँ पे आयोजन होता था? ओलंपिया शहर में। ओलंपिया जो कहाँ पे स्थित था दोस्तों? पेलोपोनिस के उत्तर पश्चिम में एलिस नाम के नगर राज्य में एक मनोरम पवित्र घाटी में था। प्राचीन ओलंपिक आयोजित होने वाले जो क्षेत्र होता था उसको सैक्रेड ऑफ एटलिस कहा जाता था। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, एक जीएस की मूर्ति जो है वो 40 फीट ऊंची हाथी दांत की बनी हुई है ओलंपियाड की, ओलंपिया के ठीक मध्य में, याद रखिएगा। जो जीएस देवता की मूर्ति है वो 40 फीट ऊंची बनी हुई है, हाथी दांत की, वो भी ओलंपिया के ठीक मध्य में। दोस्तों प्राचीन ओलंपिक खेल को जो उद्घोषक होता था उसको स्पोंडोफोरी कहा जाता था। रथ दौड़ के मैदान को हिप्पोडर्म बोला जाता था। अधिकारी गणों को हेलन डिकोड बोला जाता था। और प्राचीन आयोजित, प्राचीन ओलंपिक आयोजित होने वाले महीने को, जिस महीने में प्राचीन ओलंपिक आयोजित होता था उसको हीरोमैनिया कहा जाता था। जो भी जीतता था, जीतने वाले खिलाड़ी को जैतून की टहनी दिया, दिया जाता था। और सर्वप्रथम विजेता प्राचीन ओलंपिक खेल का था कोरोबल, एक धावक। वहीं पे प्राचीन ओलंपिक खेल में प्लेटो जो है महान दार्शनिक है जो आदर्शवाद के, वो एक मल्ल युद्ध प्रतियोगिता में पुरस्कार भी प्राप्त किए हुए थे। और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं प्राचीन ओलंपिक खेलों में महिलाओं के लिए वर्जित था, सभी खिलाड़ी निर्वस्त्र भाग लेते थे। और पिंडार नाम का एक कवि हुआ करता था प्राचीन ओलंपिक खेल में, जो विजेताओं के सम्मान में कविता गाया करता था। एक फिडिपियास, फिडियास नाम का मूर्तिकार रहा करता था जो विजेताओं की संगमरमर की मूर्ति बनाया करता था। एक महिला थी फेरानाइस महिला, जो दोस्तों, अपने पुत्र पीसीडोरस जो बॉक्सिंग खिलाड़ी था, बॉक्सिंग का प्रतियोगिता अपने पुत्र के बॉक्सिंग प्रतियोगिता पीसीडोरस का देखने के लिए भाग लेते हुए देखने के लिए उस नियम को तोड़ा कि महिलाएं भाग नहीं ले सकती हैं। सबसे पहले महिलाओं को इस नियम को तोड़ा फैरानाइस नाम की महिला ने अपने पुत्र पीसीडोरस को बॉक्सिंग प्रतियोगिता देखने के लिए। और डेमेत्रा नाम की एक पुजारिन हुआ करती थी जो एक ही स्त्री थी जो खेल के अंदर जा सकती थी। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं क्योंकि इस बार पूछा हुआ था बीपीएससी तैयारी फोर में अंदर तक का क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो यहाँ पे जो नियम होते थे प्रतियोगिता में, प्राचीन Olympic खेलों की प्रतियोगिता में भाग लेने के, कि वह जो भी होगा जन्म से यूनानी होगा और Olympic प्रतियोगिता से पूर्व दस माह का प्रशिक्षण लेना होगा और अंतिम माह एक माह तक Olympic खेलों के आधिकारिक जजों की देखरेख में व्यतीत किया हो। ठीक है दोस्तों, ये सारे नियम थे। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, अभिनव बिंद्रा ने बीजिंग Olympic में शूटिंग के किस इवेंट में स्वर्ण पदक जीता था? तो दोस्तों दस मीटर एयर राइफल में किसी व्यक्तिगत प्रतियोगिता में भारत की तरफ से स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाला प्रथम खिलाड़ी बना बने अभिनव बिंद्रा जी 2008 बीजिंग Olympic में, याद रखिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, अंतर्राष्ट्रीय Olympic समिति के अध्यक्ष का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय Olympic समिति के अध्यक्ष का चुनाव आठ वर्ष के लिए होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने किस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय Olympic समिति का गठन किया? जैसा कि जानते हैं दोस्तों तेईस जून अठारह सौ चौरानवे। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट है, तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने पेरिस के सर्बोन नामक स्थान पर किया आईओसी की स्थापना। और इसका जो मुख्यालय है स्विट्जरलैंड है और इसके Olympic समिति के प्रधान या अध्यक्ष का चुनाव आठ वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। इसका कार्यकाल में बढ़ोतरी किया जा सकता है या बढ़ोतरी केवल एक बार चार वर्ष के लिए किया जाता है। ठीक है, एंड थॉमस बाक है इसके वर्तमान अध्यक्ष, जो फेंसिंग यानी तलवारबाजी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजिंग Olympic में कुश्ती और बॉक्सिंग प्रतियोगिता में भारत में किस भार वर्ग में दो कांस्य पदक जीते थे? तो दोस्तों बीजिंग Olympic में बॉक्सिंग और कुश्ती और बॉक्सिंग की बात हो रही है, तो कुश्ती में सुशील कुमार छाछठ के जी भार वर्ग में और विजेंद्र कुमार पचहत्तर के जी भार वर्ग में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, ऑपरेशन Olympic का संबंध किससे है? तो दोस्तों ऑपरेशन Olympic का संबंध जो है सेना से है। क्या हुआ था कि भारतीय सेना ने Olympic खेलों में ज़्यादा से ज़्यादा पदक जीतने के लिए, खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए सितंबर 2003 में ऑपरेशन Olympic लॉन्च किया था। कब शुरू हुआ था? 2003 में, याद रखिएगा सितंबर 2003 में। क्वेश्चन नंबर 48 है, आधुनिक खेलों में Olympic शुभंकर की प्रथा औपचारिक रूप से कब हुआ? तो जो दोस्तों अभी मैं शुरुआत में ही बताई थी कि जो शुभंकर था उसकी शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी पालो में हुआ था, जिसका शुभंकर था पालोमा कबूतर, बट आधिकारिक या औपचारिक रूप से उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में शुरू हुआ था। यहाँ पे म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी उन्नीस सौ बहत्तर राइट होगा, जिसका शुभंकर था वाल्दी एक शिकारी कुत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उनचास है कि Olympic उद्घाटन के मार्च पास्ट के समय सबसे आगे कौन देश रहता है? तो दोस्तों मार्च पास्ट के समय सबसे आगे होता है ग्रीस यानी यूनान देश, और सबसे पीछे होता है मेजबान देश, और बीच में अल्फाबेट के अनुसार क्रमवार रखा जाता है। ये चीज़ें याद रखिएगा। जो ये क्रमवार की बात हो रहा है, नियम कानून सभी 2008 लंदन Olympic की शुरुआत हुआ था दोस्तों, जो असल में नियम बना था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50 है, Olympic खेलों की अवधि कितने दिनों की होती है? तो दोस्तों जैसे कि Olympic खेलों की अवधि जो है 16 दिनों की होती है, लेकिन इसकी शुरुआत कब हुआ था? 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड Olympic में से 16 दिन की Olympic खेल शुरुआत हुआ था। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है कि अंतर्राष्ट्रीय Olympic समिति का मुख्यालय स्थित है। तो दोस्तों अभी जस्ट बताई थी कि अंतर्राष्ट्रीय Olympic समिति का जो स्थापित किया गया था 23 जून अठारह सौ चौरानवे पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर, जिसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड। मुख्यालय क्या है? स्विट्जरलैंड।
क्वेश्चन नंबर बावन है कि Olympic की अवधि 16 दिन की किस Olympic से शुरू की गई? तो अभी जस्ट बताई थी 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड Olympic से शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, प्रथम प्राचीन Olympic खेल कब शुरू किए गए थे? तो दोस्तों प्रथम प्राचीन Olympic खेल जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में शुरू किया गया था। तो सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व बीसी होगा, ठीक है, ईसा पूर्व मतलब बीसी, सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में शुरू किया गया था, ठीक है। सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में शुरू किया गया था, कब तक चला था? तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक, ठीक है। सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक चला था, यानी कुल दो सौ तिरानवे Olympic संपन्न हुए थे और बारह सौ वर्ष तक चला था। और इसका पतन सबसे पहले रोक लगाया तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने। लेकिन एक क्वेश्चन और आ सकता है कि Olympic के स्टेडियम को ही ध्वस्त किसने करवा दिया था? तो चार सौ छब्बीस ईस्वी में थियोडोसियस द्वितीय ने। और इसमें एक नदी थी, कुछ समय के पश्चात भूकंप आया और फिर एल्फियस नदी ने ओलंपिया को नष्ट कर दिया और जीयस और क्रोनोस के पवित्र मंदिर को भी नष्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर चौवन है कि प्रथम आधुनिक Olympic खेल की शुरुआत कब हुई? तो आप जानते हैं अठारह सौ चौरानवे में आईओसी की स्थापना हुआ तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को। उसके बाद बैरन पियर डी कुबर्टिन के द्वारा अठारह सौ छियानवे में प्रथम आधुनिक Olympic खेल की शुरुआत हुई। क्वेश्चन नंबर पचपन है कि सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व Olympic खेल में भाग लेने के लिए किस खेल विशेषज्ञ के अधीन प्रतिभागियों को एक महीने का अभ्यास करना पड़ता था? कुछ टाइम पहले इसी वीडियो में एक्सप्लेन की हूँ कि जो भी प्रतियोगिता में भाग लेता था वो Olympic प्रतियोगिता से पूर्व दस माह का एक प्रशिक्षण लेता था और अंतिम एक माह तक Olympic खेलों के जो अधिकारीगण होते थे उनकी देखरेख में व्यतीत करना होता था। उन अधिकारी गणों को हेलेन डिकॉर्ड कहा जाता था। यहाँ पे हेलेन डिकॉर्ड राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
क्वेश्चन नंबर छप्पन है, युद्ध के कारण आयोजित न हो सकने वाली ओलंपिक खेल प्रतियोगिता थी। तो दोस्तों, जैसा कि प्राचीन ओलंपिक खेल जो होता था, ओलंपिक के कारण युद्ध रोक दिया जाता था। जब आधुनिक ओलंपिक खेल क्या हुआ, युद्ध के कारण ओलंपिक रोक दिया गया, जस्ट उल्टा हुआ। तो इसमें तीन ऐसे ओलंपिक हैं जो छठवीं, बारहवीं और तेरहवीं ओलंपिक, यानी 1916, 1940, 1944। तो 1916, 40, 44 ओलंपिक जो है, तीन ओलंपिक जो है जो युद्ध के कारण रोक दिया गया। 1916 जो प्रथम विश्व युद्ध के कारण और 1940, 1944 द्वितीय विश्व युद्ध के कारण। तो यहाँ पे 1916 बर्लिन ओलंपिक में होना था, 1940 हेलसिंकी में, उन्नीस सौ लंदन, 1944 लंदन, ये 1916, 1940, 1944 यानी छठवीं, बारहवीं और तेरहवीं ओलंपिक युद्ध के कारण आयोजित नहीं हो सका। क्वेश्चन नंबर संतावन है कि सर्वप्रथम ओलंपिक खेल रद्द किए गए, तो कब किया गया सर्वप्रथम? 1916 छठवीं ओलंपिक, उसके बाद 1940, 1944, बारहवीं और तेरहवीं। क्वेश्चन नंबर अंठावन है कि ओलंपिक खेलों में महिलाओं को कब शामिल किया गया था? तो दोस्तों ओलंपिक खेलों में महिलाओं को शामिल किया गया था सबसे पहले 1900 पेरिस ओलंपिक में, याद रखिएगा 1900 पेरिस ओलंपिक में। और भारत ने भी सबसे पहले भाग लिया था, महिलाओं को सबसे पहले शामिल किया गया ओलंपिक में 1900 पेरिस ओलंपिक में। अब भारत ने सर्वप्रथम भाग लिया था ओलंपिक में 1900 पेरिस ओलंपिक में, और भारत आधिकारिक रूप से भाग लिया था तो 1928 एम्स्टर्डम ओलंपिक में। तो भारत आधिकारिक रूप से भाग लिया था 1928 में, जबकि प्रथम बार भाग लिया था 1900 पेरिस और फ्रांस ओलंपिक में, जिसमें नॉर्मन प्रिचर्ड जो है एक एंग्लो इंडियन नागरिक था, जो 200 मीटर दौड़ एंड 200 मीटर बाधा दौड़ में द्वितीय स्थान लाया। नेक्स्ट है, प्राचीन ओलंपिक खेलों में विजेता को क्या इनाम दिया जाता था दोस्तों? मोस्ट है यह जैतून के पत्तियों से बना मुकुट, जैतून यानी कि ऑलिव लीव्स, ठीक है, crown made by made of olive leaves. Question number 60 है, ओलंपिक गीत की रचना किस देश के निवासी ने किया था? तो दोस्तों ग्रीस के ही निवासी स्पाइरास समारास कोस्तिम पलामास ने किया था ओलंपिक गीत की रचना, जो सबसे पहले 1960 रोम ओलंपिक में गाया गया, ये भी याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर इकसठ है, एशियाई खेलों का नियंत्रण करने वाली संस्था है, which body control the Asian game. तो दोस्तों वो है ओ सी ए। जैसे Olympic खेलों का नियंत्रण आई ओ सी करती है, तो उसी तरह एशियन खेलों का नियंत्रण O C A Olympic council of Asia करती है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुआ। हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कुवैत के शहर हवाली में है। क्वेश्चन नंबर बासठ है कि प्राचीन Olympic खेलों को किस वर्ष प्रतिबंधित कर दिया गया? अभी जस्ट मैं बताई हूँ, प्राचीन Olympic खेल सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक चला। कुल दो सौ तिरानवे Olympic संपन्न हुए बारह सौ वर्षों तक। और इस Olympic खेल का पतन जो है, या इस पर रोक लगा दिया तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने। तो यहाँ पे तीन सौ चौरानवे ईस्वी में, याद रखिएगा, कब तक चला? सात सौ छिहत्तर से तीन सौ चौरानवे, सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी। तो कब ध्वस्त हुआ, रोक लगा तीन सौ चौरानवे ईस्वी में, यानी कि एडी में, बीसी में नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन सौ चौरानवे एडी यानी इस ईस्वी, याद रखिएगा। बीसी मतलब हो जाएगा ईसा पूर्व। ये सभी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, Olympic खेल उन्नीस सौ बानवे में सौ मीटर पुरुष के विजेता कौन थे? तो Olympic खेल उन्नीस सौ बानवे में सौ मीटर पुरुष विजेता थे लिनफोर्ड क्रिस्टी। कौन थे? लिनफोर्ड क्रिस्टी। ये उन्नीस सौ बानवे Olympic खेल बार्सिलोना स्पेन में संपन्न हुआ था। इन खेलों में पुरुषों में सौ मीटर दौड़ के विजेता ब्रिटेन के लिनफोर्ड क्रिस्टी थे। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कि Olympic में प्रति प्रतियोगिता कितनी प्रविष्टियों की अनुमति होती है? तो प्रति प्रतियोगिता ओनली तीन प्रविष्टियों की अनुमति होती है पर इवेंट, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि निम्न में से कौन Olympic खेल समाप्ति की घोषणा करता है? तो दोस्तों Olympic खेल समाप्ति की घोषणा करता है आईओसी का अध्यक्ष, प्रेसिडेंट ऑफ आईओसी। कौन करता है? President of IOC. तो जो उद्घाटन की घोषणा करता है वो मेजबान देश का अध्यक्ष, राष्ट्राध्यक्ष या राष्ट्रपति करता है, जबकि समापन की घोषणा करता है आईओसी का अध्यक्ष। ठीक है, समापन की घोषणा करता है आईओसी का अध्यक्ष, इसको याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो समापन के समय दोस्तों याद रखिएगा कि समापन के समय स्टेडियम में मार्च और मैदान के बीच एक होते हैं। मार्च पास्ट होने के बाद फिर तीन ध्वज फहराए जाते हैं। सबसे पहले यूनान के ध्वज को वहाँ की राष्ट्रगान की धुन के साथ, फिर दूसरे नंबर पर मेजबान देश के ध्वज को वहाँ के राष्ट्रगान और धुन के साथ, फिर तीसरे नंबर पर अगले देश का ध्वज जहाँ अगला Olympic होना है वहाँ के राष्ट्रगान की धुन के साथ। उसके बाद Olympic की समाप्ति की घोषणा की जाती है, आईओसी का अध्यक्ष करता है। फिर Olympic ध्वज को नीचे उतारा जाता है जिसे आईओसी का अध्यक्ष नगर के गवर्नर या मेयर को सौंपता है, वह उसे अगले Olympic के आयोजन तक सुरक्षित रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर छाछठ है, निम्न में से किसे Olympic खेलों की मेजबानी सौंपी जाती है? तो बहुत सारे देश अपने अपने शहरों को देते हैं, तो उस देश के किसी एक शहर को मेजबानी दी जाती है, तो यहाँ पे शहर को आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि Olympic में सबसे पहले किस वर्ष भारत का राष्ट्रीय गान बजाया गया? तो 1948 लंदन Olympic में सबसे पहले राष्ट्रगान बजाया गया, याद रखिएगा। सबसे पहले राष्ट्रगान कब बजाया गया? 1948 लंदन Olympic में। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है कि भारत में Olympic खेलों की व्यक्तिगत स्पर्धाओं में पहली बार पदक कब जीता था? तो वो था हेलसिंकी फिनलैंड उन्नीस सौ बावन में, जिसमें आपकी केरी जाधव जी पहली बार किसी व्यक्तिगत स्पर्धाओं में पदक जीते थे, कांस्य पदक। और पहली बार किसी व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था अभिनव बिंद्रा ने 2008 बीजिंग Olympic में। ये दोनों चीज़ों में डिफरेंस समझिएगा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, Olympic में भारत ने सर्वप्रथम फुटबॉल प्रतियोगिता में कब भाग लिया था? तो Olympic में भारत ने सर्वप्रथम फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लिया था 1948 में। कब भाग लिया था? 1948 लंदन में फुटबॉल में सबसे पहले भाग लिया था। और दूसरा बार भाग लिया था उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी में, तीसरा बार उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में, जिसमें भारत ने पहली बार चौथा स्थान पर रहा। फिर चौथी बार भाग लिया था 1960 रोम इटली में, फिर जो क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई भी नहीं कर पाया था। और इस Olympic के बाद भारतीय Olympic, भारतीय फुटबॉल आज तक Olympic के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया है।
क्वेश्चन नंबर सात है कि जूडो को Olympic में कब शामिल किया गया? तो जूडो को Olympic में उन्नीस सौ चौंसठ में शामिल किया गया। दोस्तों, किस खेल को Olympic में कब शामिल किया गया, एशियाई खेल में कब शामिल किया गया, उसका अलग से वीडियो है, उसको आप जरूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है कि निम्न में से कौन से खेल आधुनिक ग्रीष्मकालीन Olympic कार्यक्रम में, में कभी अनुपस्थित नहीं रहे हैं? तो हमेशा हैं जब से Olympic शुरुआत हुआ है, जैसे कि आपका एथलेटिक्स हो गया, तैराकी हो गया, फेंसिंग हो गया एंड आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक हो गया। एक दो चार छः, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी एक दो चार छः। तो एथलेटिक, तैराकी, फेंसिंग यानी तलवारबाजी, आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक यानी कलात्मक जिम्नास्टिक, ये जब से अठारह सौ छियानवे से आधुनिक Olympic शुरुआत हुआ है तब से लगातार इवेंट हो रहे हैं, जबकि कुश्ती और मुक्केबाजी बाद में शामिल हुए हैं। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि भारत ने Olympic खेलों में सर्वप्रथम किस वर्ष भाग लिया? तो कुछ देर पहले ही मैं बताई थी कि भारत जो Olympic में महिलाओं को सर्वप्रथम कब शामिल किया गया, तो उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस में। आ, लेकिन भारत ने Olympic में सबसे पहले किस वर्ष भाग लिया, तो उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस में। और नॉर्मन प्रिचार्ड जो है एंग्लो इंडियन नागरिक ने सर्वप्रथम भाग लिया था, दो सौ मीटर दौड़ एंड दो सौ मीटर बाधा दौड़ में द्वितीय स्थान प्राप्त किया था, रजत पदक। एंड अगर क्वेश्चन पूछेगा कि आधिकारिक तौर पर भारत ने प्रथम बार भाग कब लिया, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड Olympic में प्रथम बार, अनआधिकारिक रूप से तो उन्नीस सौ बीस एंटवर्प में। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि किस Olympic खेल में किस Olympic खेल में डोपिंग टेस्ट शुरू किया गया? तो दोस्तों आप जानते हैं डोपिंग टेस्ट की शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी Olympic में हुआ। तो डोपिंग टेस्ट की शुरुआत सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी Olympic में हुआ, जहां पे स्वीडन के पेंटाथलीट गुनर लिलिंजेवाल को पॉजिटिव पाया गया था। अगर क्वेश्चन पूछेगा कि सर्वप्रथम डोपिंग का केस कब पाया गया, तो उन्नीस सौ साठ रोम Olympic में, जो डेनमार्क का रोड साइकिलिंग न्यूड एनमार्क जॉनसन को पॉजिटिव पाया गया था, जो स्वर्ण पदक प्राप्त करने के बाद मृत पाया गया। और उन्होंने रोनिकल और एम्फेटामाइन ले रखा था, जो सहनशीलता बढ़ाती है, अधिक ले लिया था। और डोपिंग के विरुद्ध शपथ की शुरुआत कब हुआ, तो दो हज़ार के सिडनी Olympic.
ऑस्ट्रेलिया में रॉयचेल रैचेल हॉकी ऑस्ट्रेलिया के ही महिला हॉकी दल के कप्तान ने शपथ लिया था। और जिसमें से वाडा वर्ल्ड एंटी डोपिंग की स्थापना 10 नवंबर 1999 में हुआ स्विट्जरलैंड के लुसेन शहर में। वाडा का मुख्यालय मॉन्ट्रियल शहर में है। और NADA national anti doping agency की शुरुआत उन्नीस चौबीस नवंबर 2005 में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में हुआ, मुख्यालय नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, किस Olympic में प्रथम बार विजेताओं को गोल्ड मेडल दिए गए? तो विजेताओं को गोल्ड मेडल किस Olympic में दिया गया दोस्तों? तो विजेताओं को गोल्ड मेडल दिया गया सबसे पहले 1904 सेंट लुइस Olympic में। कब दिया गया? 1904 सेंट लुइस Olympic में प्रथम बार पदक भी दिया गया और गोल्ड मेडल भी दिया गया, याद रखिएगा। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन है पचहत्तर है कि Olympic में ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार कब दिए गए? तो यह 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में। दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा। प्रथम बार विजेताओं को गोल्ड कब दिए गए या विजेताओं को प्रथम बार पदक कब दिया गया? तो 1904 सेंट लुइस में। और Olympic में ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार कब दिया गया? तो 1912 स्टॉकहोम स्वीडन Olympic में। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है कि Olympic में भारत ने बास्केटबॉल स्पर्धा में कब भाग लिया? तो दोस्तों Olympic में भारत ने बास्केटबॉल स्पर्धा में भाग लिया। Olympic में भारत ने भाग लिया 1980 मास्को Olympic में। Olympic में भारत ने, ठीक है, फुटबॉल स्पर्धा में कब भाग लिया? तो 1980 मास्को Olympic में। जबकि ये पूछेगा कि बास्केटबॉल को Olympic में कब शामिल किया गया? तो 1936 बर्लिन Olympic में। दोनों चीज़ें याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है कि Olympic खेलों को एकमात्र उद्देश्य के साथ पुनर्जीवित किया गया। तो इस प्रकार का क्वेश्चन बीपीएससी टीआरई फोर में पूछा हुआ था स्टेटमेंट बेस पर कि Olympic का क्या उद्देश्य था। तो दोस्तों यह राष्ट्रों के बीच, सभी देशों के बीच सौहार्द, समाज एवं भाईचारे को बढ़ावा का निर्माण करने के लिए पुनर्जीवित यानी पुनः शुरू किया गया था बैरन पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा। यानी कि कुछ मैं इसके बारे में बताती हूँ कि Olympic के निम्नलिखित उद्देश्य थे विश्व के सभी देशों को शारीरिक शिक्षा तथा खेल प्रतियोगिताओं की ओर ध्यान दिलाना, युवाओं के व्यक्तित्व, चरित्र, नागरिकता के गुणों एवं स्वास्थ्य का विकास करना, खिलाड़ियों में अच्छी आदतों का निर्माण करना ताकि वे खुशहाल तथा स्वस्थ जीवन बिता सकें, खिलाड़ियों में देशभक्ति और भाईचारे की भावना का विकास करना, अंतर्राष्ट्रीय मैत्री भावना और शांति का विकास करना, जाति, धर्म एवं नस्ल के आधार पर कोई भेदभाव न होने देना आदि चीज़ें इन्होंने आधुनिक ओलंपिक खेल को शुरुआत किया गया था उद्देश्य के साथ। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है कि पहले विशेष ओलंपिक की मेजबानी किस देश ने किया था? तो दोस्तों जो विशेष ओलंपिक था वह उन्नीस सौ अड़सठ शिकागो में प्रथम बार आयोजित किया गया था यूनिस कैनेडी श्राइवर के द्वारा, जो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति की बहन यूनिस कैनेडी श्राइवर के द्वारा, जो बौद्धिक रूप से असमर्थ एथलीट्स के लिए यह आयोजित किया गया। तो कहाँ पे? अमेरिका में, अमेरिका के शिकागो शहर में। यह किसके लिए होता है? बौद्धिक रूप से असमर्थ एथलीट्स के लिए। नेक्स्ट है Tokyo Olympic 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? How many medals did Indian India win to Tokyo Olympic 2020? तो दोस्तों जो Tokyo Olympic था उसमें भारत ने कुल सात पदक जीते। कितने पदक? सात पदक। तो यहाँ पे सात पदक अभी तक के सबसे ज़्यादा पदक जीता था। अब 2024 पेरिस फ्रांस में जो हो रहा है उसमें देखना है कितना पदक जीतता है। ये 2024 का जो फाइनल होते ही मैं आपको पूरे वीडियो बना दूंगी उस पर। तो ओलंपिक में सात पदक जीता था 2020 टोक्यो में, जिसमें से एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य पदक। एक स्वर्ण पदक नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में जीता था, सत्तासी पॉइंट फाइव एट मीटर भाला फेंक करके। और दो रजत पदक मीराबाई चानू वेट लिफ्टर उनचास के जी भार वर्ग में और रवि कुमार दहिया कुश्ती में संतावन के जी भार वर्ग में। और चार कांस्य पदक में बॉक्सिंग में एक लवलीना बोरगोहेन ने जीता था एंड पीवी सिंधु बैडमिंटन में एंड बजरंग पुनिया पैंसठ के जी फ्री स्टाइल में कुश्ती में एंड भारतीय हॉकी टीम। क्वेश्चन नंबर अस्सी है कि Tokyo Olympic 2020 में भारत का कौन सा स्थान था? तो दोस्तों Tokyo Olympic 2020 में भारत का अड़तालीसवां स्थान था। इसी से प्रथम स्थान यूएसए का था 113 कुल पदक, और दूसरा स्थान चीन का अट्ठासी पदक, तीसरा स्थान जापान का अंठावन पदक और चौथा स्थान ग्रेट ब्रिटेन का पैंसठ पदक। तो ग्रेट ब्रिटेन का कौन सा स्थान है, एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो याद रखिएगा। एमपी टेट जो दिया गया था उसमें ग्रेट ब्रिटेन का कौन सा स्थान था ये पूछा हुआ था, तो कुछ भी पूछ सकता है, तो सब कुछ याद रहना चाहिए आपको।
क्वेश्चन नंबर इक्यासी है कि Olympic स्वर्ण पदक निम्न में से किससे बनता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा था बीपीएससी टीआरई टू में कि Olympic स्वर्ण पदक निम्न में से किससे बनता है? तो यह छः ग्राम सोने से मढ़ा हुआ कम से कम बानवे दशमलव पाँच परसेंट चांदी से बना हुआ होता है। तो दोस्तों ये था आपके Olympic से रिलेटेड इक्यासी क्वेश्चंस, जिससे बाहर आपके क्वेश्चंस नहीं आ सकते। एंड दो जो प्रेजेंट में आपका होगा जो 2024 पेरिस फ्रांस Olympic, वहाँ से अगले जो एग्ज़ाम होगा इसके जस्ट बाद जो पेपर बन चुका है उसमें तो नहीं पूछेगा, लेकिन जो पेपर आने वाला है उसमें ज़रूर पूछेगा, तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट आपको video anatomy, physiology, किनसियोलॉजी, बायोमैकेनिक्स जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं उस पर वीडियो होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।